हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। Welcome to RMPSU। तो आज आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। जितने भी बीएड में एडमिशन लेने वाले हैं अभी RMPSU के अंदर, वो सब ये वीडियो ध्यान से देखिएगा। अगर आप RMPSU में बीएड करना चाह रहे हैं, आप फर्स्ट सेमेस्टर में हैं, तो ये वीडियो आपके काम का है, बहुत अच्छे से देखिएगा। देखिए यहाँ पर जो नोटिफिकेशन आया है ये आज ही इसमें दिया हुआ है। बीएड का जो वेब पंजीकरण है वो खोला जा रहा है, तो उसके संबंध में यहाँ पर हम बात करेंगे। तो बहुत ध्यान से सुननी है सारी चीज़ें। अभी आप फर्स्ट ईयर में हैं, फर्स्ट सेमेस्टर में ही हैं, फर्स्ट ईयर में भी नहीं, फर्स्ट सेमेस्टर में हैं। ध्यान से सुनिएगा ये सारी की सारी चीज़ें, क्योंकि अभी यूनिवर्सिटी के भी रूल्स चेंज हो गए हैं। आपने ये काम कभी नहीं किए होंगे जो आप अभी ये करने वाले हैं, तो थोड़ा ध्यान से सुनिएगा सारी की सारी चीज़ों को अच्छे से, ठीक है। तो ये वाला जो नोटिस है ये हमने खोल लिया है जो वहाँ पर हम दिखा रहे थे। तो देखिए ये जो नोटिस है इसके विषय में इन्होंने दिया क्या हुआ है कि जो विषय है वो तो वहाँ पर भी दिया ही हुआ था कि जो बीएड में एडमिशन लेने वाले हैं, यानी कि जो बीएड फर्स्ट सेमेस्टर में ऑलरेडी जिन्होंने एडमिशन ले लिया है या जो अभी काउंसलिंग वाउंसलिंग से थोड़ा लेट हो गए हैं या वो अभी अगर आए हैं, तो सबके लिए है ये इन्फॉर्मेशन। अगर आपका एडमिशन हो भी चुका है किसी कॉलेज में या फिर आपका अभी अभी भी एडमिशन हुआ है, सबके लिए मैसेज है, ठीक है। तो सबको सबसे पहला जो काम कर लेना है वो क्या करना है, वेब पंजीकरण करना है, ठीक है। ये जो ऑफिशियल वेबसाइट है RMPSU की, वहां पर जाकर स्टूडेंट सेक्शन में जाके आपको वेब पंजीकरण करना पड़ेगा। अगर आपने वेब पंजीकरण नहीं कराना तो देखिए आपका जो एग्जामिनेशन फॉर्म है ना वो नहीं भरा जाएगा, ठीक है। और अगर आपका एग्जामिनेशन फॉर्म नहीं भरा गया, इसका मतलब क्या है कि आप जो पेपर है, जो एग्जाम है वो आप नहीं दे पाएंगे, ठीक है, नहीं दे पाएंगे। तो इसीलिए वेब पंजीकरण जो है ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट प्रक्रिया है, आपको इसको बहुत अच्छे से कर लेना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जो इन्होंने बोला है कि जो वेब पंजीकरण होगा वो कब से कब तक होगा, तो इन्होंने डेट दी है 12 जनवरी से 20 जनवरी तक, ठीक है। तो टोटल मतलब आपको 8 दिन के करीब मिल रहे हैं, 8 दिन 9 दिन मिल रहे हैं। इन 8-9 दिन में अपना वेब पंजीकरण कर लेना। और जिसने ऑलरेडी कर लिया होगा पहले, सबके हो चुके हैं ऑलरेडी, बीएससी, बीए, बीकॉम, सब ये जितने भी बच्चे हैं सब ने ऑलरेडी अपना वेब पंजीकरण कर दिया है। तो अगर RMPSU में आपकी कोई जानकारी वाला है जो बीए, बीएससी या बीकॉम कर रहा है या एलएलबी कर रहा है, RMPSU में वो कुछ भी कर रहा है, ठीक है, तो आप उससे एक बार जानकारी ले लेना कि वेब पंजीकरण कैसे करना है, क्योंकि अच्छी तरीके से उसको कर देना, ठीक है। वेब पंजीकरण के लिए ना आपको दो सौ रुपये फीस और देनी है, ठीक है। तो ये दो सौ रुपये फीस के साथ में आपको पंजीकरण कर लेना है बहुत अच्छे से, ताकि आपका जो भी आप बीएड कर रहे हैं तो उसमें कोई भी रुकावट ना आए बीच में, ठीक है। चलिए, तो आज का इन्फॉर्मेशन यही था। ऐसे ही अच्छे अच्छे इन्फॉर्मेशंस पाने के लिए और एकदम एक्यूरेट टाइम पर पाने के लिए हमें फॉलो करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आया है तो लाइक कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर लीजिएगा जो भी बीएड में हैं अभी, ठीक है। चलिए तो चल, चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.